नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। उद्धव के कामकाज से नाराज हुए Sharad Pawar खुद बनना चाहते हैं सीएम। Report में दावा, जल्द गिर सकती है उद्धव सरकार। देश में कोरोना के आंकड़ों में आई कमी, दूसरी लहर में पहली बार पॉजिटिव से ज्यादा नेगेटिव केस। WHO ने की योगी सरकार की जमकर तारीफ। वैक्सीन पर Kejriwal का नया ड्रामा, दिल्ली में 100 से ज्यादा सेंटर किए बंद, केंद्र सरकार पर वैक्सीन न देने का लगाया आरोप। Supreme Court में अर्बन नक्सलियों को बड़ा झटका, Bhima Koregaon case में Gautam Navlakha की जमानत याचिका खारिज, बॉम्बे हाई कोर्ट के आदेश को दी थी चुनौती। Pakistan की कूटनीतिक कोशिशों पर भारत ने नहीं दिया भाव तो इमरान ने बदला पैंतरा, कहा Kashmir के बिना भारत से बातचीत नहीं होगी। सबसे पहले बात करेंगे महाराष्ट्र के सियासी घमासान की। महाराष्ट्र की महाविकास अघाड़ी सरकार के भविष्य को लेकर फिर से अटकलें शुरू हो गई हैं। इस बार वजह सरकार में शामिल NCP supremo Sharad Pawar की नाराजगी है। कहा जा रहा है कि शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray को मुख्यमंत्री बनाकर Sharad Pawar को गलती का एहसास हो रहा है। Sharad Pawar Uddhav Thackeray के कामकाजों से बिल्कुल खुश नहीं हैं और अब वो खुद मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं। डॉक्टर साहब, इस अघाड़ी गैंग का तो यही अंजाम होना था, बस तारीख तय होनी थी जो हो गई।
देखिए, ये जो खबर आई है ये दरअसल एक मराठी अखबार है तरुण भारत, और तरुण भारत बहुत ही रिस्पेक्टेड अखबार है। उसके एक बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट के हवाले से वहाँ ये खबर बताई गई कि किस तरीके से संजय राउत को Sharad Pawar ने ये कहा कि ये हमारी सबसे बड़ी भूल हो गई Uddhav Thackeray को मुख्यमंत्री बनाना। इससे बेहतर होता वो खुद या फिर किसी और को मुख्यमंत्री बना दिए होते तो अभी जो पार्टी की जो फजीयत हो रही है, जो स्थिति पूरी तरह से आउट ऑफ कंट्रोल चली गई है, वो नहीं होता। और उन्होंने ये भी कहा कि भाई वो नाराज किस बात के लिए है, तो Uddhav Thackeray फोन ही नहीं उठा रहे हैं Sharad Pawar के। मतलब ये जिस शख्स ने इस सरकार को बनाने में सबसे अहम रोल अदा किया, शिवसेना से तो कांग्रेस पार्टी सीधे मुंह बात भी नहीं करती थी। उनके सारे जो आइकन्स हैं, चाहे सावरकर हो चाहे कोई भी हो, उनको तो ये कांग्रेस पार्टी के लोग गालियां देते थे। शरद पवार की वजह से ये अघाड़ी, जो तीनों पार्टियों की जो अलायंस है वो बनी, और बनने के बाद एक के बाद एक मसला खराब होता गया, इनएक्सपीरियंस सामने आता चला गया, गवर्नेंस का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। और अब शरद पवार को ये लग रहा है कि उनसे बहुत बड़ी गलती हो गई, लेकिन अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अब तो अघाड़ी के सरकार के साथ जितनी भी पार्टियां हैं, जो शरद पवार की इज्जत थी वो सब मिट्टी में मिल गई। आप अनिल देशमुख को डिफेंड करने के लिए दो दो बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और मालूम चलता है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग में पूरी तरह से लिप्त था, करोड़ों का हेरा फेरी कर रहा था, कलकत्ता में शेल कंपनी खोल के बैठा हुआ था, वसूली करवा रहा था। तो ये सारी चीजें जो हुई हैं वो इसलिए हुई हैं, जो शरद पवार का मानना है कि Uddhav Thackeray का जो पॉलिटिकल इनएक्सपीरियंस कि सरकार और पार्टी कैसे चलाई जाती है, उसकी वजह से ये फजीहत हो रही है।
जी डॉक्टर साहब, अब बात कोरोना संकट की। कोरोना के खिलाफ मोदी सरकार राज्यों के साथ मिलकर युद्ध स्तर पर काम कर रही है, जिसका नतीजा भी देखने को मिल रहा है। दूसरी लहर में पहली बार पिछले 24 घंटे में पॉजिटिव केसों से ज्यादा संख्या ठीक होने वाले लोगों की है। इस बीच यूपी की योगी सरकार का डंका WHO भी बजा रहा है। WHO योगी की टेस्टिंग और ट्रीटमेंट फॉर्मूला से इतना प्रभावित है कि उसने खुलकर इसकी प्रशंसा की। योगी सरकार ने काम भी शानदार किया है। राज्य के सत्तानवे हजार गांवों में कोरोना के लिए उन्होंने एक लाख इकतालीस हजार टीमें बना दी, मतलब हर दो गांव पर करीब तीन टीम काम कर रही हैं। डॉक्टर साहब, योगी सरकार ने तो कमाल कर दिया है।
देखिए, ये जो योगी सरकार का जो तरीका है इस बार बाकी हर राज्यों से वो बिल्कुल अलग सा नजर आ रहा है, क्योंकि आप दो तरीके से इस तरह की महामारी को आप टैकल कर सकते हैं। एक तरीका वो है कि आप बहुत ही सेंट्रलाइज सिस्टम रखें कि सब कुछ राजधानी में तय हो, मुख्यमंत्री के टेबल पर तय हो और आप अधिकारियों के जरिए जो ग्राउंड के अंदर काम कर रहे हो। दूसरा तरीका है कि आप पूरे जो जो वर्क का जो सिस्टम है आप डेलीगेट कर देते हो ग्राउंड लेवल पे। योगी सरकार ने यही काम किया है कि चाहे वो मरीजों को चिन्हित करना, उनकी टेस्टिंग करना और उनके अगर किसी को कोरोना हो जाए तो उनके साथ किस तरह से दवाई और सारी चीज़ों की व्यवस्था करनी है, उन सब चीज़ों के लिए इन्होंने ग्राउंड स्तर पे, विलेजेस के स्तर पे इन्होंने टीम बना दी। हर टीम में दस लोग हैं, तो आप इतना वर्क फोर्स भी आपने यूटिलाइज किया और स्थानीय लोगों को इसकी जिम्मेदारी दे दी कि वो अपने अपने गांव, अपने अपने इलाकों में किस तरीके से इसकी मदद करें और जो कुछ भी सरकारी मदद आपको चाहिए वो इन टीम के जरिए वो ग्राउंड तक पहुंचती जाएगी। एक तो ये मसला है, लेकिन हमको ये भी ध्यान देना चाहिए कि ये कोई मुंबई नहीं है उत्तर प्रदेश, ना दिल्ली है। आप जो ग्रामीण इलाके हैं उत्तर प्रदेश के, वहां कोई व्यवस्था नहीं है, वहां कोई हॉस्पिटल भी ढंग का नहीं है। ये सत्तर साल से इस देश के अंदर में जिस तरीके से स्वास्थ्य के जो पूरे सेक्टर को इग्नोर किया गया, वो मूलभूत स्ट्रक्चर ही नहीं है हमारे पास कि इस तरह की आपदा से हम लड़ सके। और ऐसे में आपको इस तरह के इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ ही आप इसे टैकल कर सकते हैं और योगी सरकार यही काम कर रहे हैं। दूसरा काम जो योगी सरकार कर रही है वो ये है कि योगी खुद सारी चीज़ों को अपने हाथ में लेकर के वो फौरन फैसला लेते हैं। अधिकारी अगर जहाँ से भी वो ऐसा लगता है कि कहीं वो ढुलमुल रवैया अपनाया जा रहा है, उसको दुरुस्त भी करते हैं। और मैं आपको बता दूं, कई सारी इस तरह की कहानियां सामने आ रही है कि दूसरे राज्यों से, भारतीय जनता पार्टी की सरकारों से भी वो उलझ पड़ते हैं कि उनको जो व्यवस्था चाहिए तो चाहिए। अब देखिए, कुछ दिनों पहले तक ऑक्सीजन की कमी थी, लेकिन अब इस तरह से जो Report आ रही है कि ऑक्सीजन की व्यवस्था भी अब जो है उत्तर प्रदेश में सही ढंग से हो रही है। लेकिन इन सब के बावजूद बहुत सारी खामियां हैं। अभी दिल्ली दूर है, ये व्यवस्था काफ़ी नहीं है। अभी योगी सरकार को और भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी।
जी डॉक्टर साहब, अगली खबर केजरीवाल की नई नौटंकी पर। ऑक्सीजन की कमी पर हाय तौबा मचाने वाले केजरीवाल जब खुद अपने फरेब में फंसे तो अब वैक्सीन का नया ड्रामा शुरू कर दिया है। 18 से ज्यादा उम्र के लोगों के लिए पहले तो वैक्सीन में देरी की, अब अचानक 100 से ज्यादा Covaxin Centre बंद कर दिए और कैमरे के रोगी केजरीवाल गैंग की तरफ से ManishSisodia आए और मोदी सरकार पर हमला करने लगे। कहते हैं कि केंद्र सरकार की वजह से उन्होंने सेंटर बंद कर दिए। डॉक्टर साहब, ये तो हद ही हो गई है। अगर इन लोगों के पास वैक्सीन नहीं थे तो इतने सारे सेंटर्स खोले क्यों थे?
देखिए, ये सरासर राजनीति कर रहे हैं। केजरीवाल की आदत है ये नौटंकी करना, उनके डीएनए के अंदर है। मैं लगातार इस बात को कह रहा था कि जब प्रॉब्लम आई उसके पहले वो ऐड दे रहे थे कि दिल्ली में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब संख्या बढ़ी तो मालूम चला कि बेड नहीं है, केंद्र हमें मदद करे, केंद्र सरकार हमारी मदद करे। मोदी से हाथ जोड़ करके वो केजरीवाल ने ये टेक्निक अपना रखा है कि वो जब आएगा वो केंद्र सरकार को धन्यवाद करेगा और अपने चट्टे बट्टों को वो सामने करके वो कहेगा कि भाई मोदी सरकार कोई हेल्प नहीं कर रही है। तो बेड का मसला सॉल्व हुआ। बेड का मसला यूं सॉल्व हुआ कि केंद्र की एजेंसियां वो आकर के यहाँ पे हॉस्पिटल्स बनाई, वहाँ पे बेड्स लगाए, अपने डॉक्टर्स भी दिए, अपनी ऑक्सीजन भी व्यवस्था कराई, दवाई भी, सारा कुछ सेंट्रल एजेंसियां कर रही है। फोटो खिंचाने के लिए ये ManishSisodia पहुंच गया, अरविंद केजरीवाल पहुंच गया। अब जब वो बेड की स्थिति खत्म हो गई प्रॉब्लम, तो आपने ऑक्सीजन के लिए हंगामा शुरू कर दिया। ऑक्सीजन में मालूम चला कि उल्टे ये लोग फंस गए, उनके घर में, उनके नेताओं के घरों में, उनके करीबियों के द्वारा कालाबाजारी करते हुए ये लोग रंगे हाथ पकड़े गए तो उन्होंने ऑक्सीजन का बहाना बंद कर दिया। अब ऑक्सीजन जो है बिल्कुल अचानक से सब कुछ ठीक हो गया। जैसे ही केंद्र सरकार ने कहा कि भाई दिल्ली के अंदर कितना ऑक्सीजन जा रहा है इसकी ऑडिटिंग होगी, ऑक्सीजन का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और फिर अब ये वैक्सीन का टोटा इन लोगों ने शुरू कर दिया। हमारे पास ये हाथ में ये बुलेटिन है ग्यारह मई का, और ग्यारह मई को कि वहां की सरकार ये कह रही है कि इनके पास अभी भी जो बैलेंस स्टॉक है वो बता रहा है दो लाख उन्नीस हजार छह सौ नब्बे वैक्सीन इनके पास है अभी। क्यों नहीं इस्तेमाल कर रहे हो? क्यों आप बंद कर रहे हो? बंद इसलिए आप कर रहे हो कि ताकि आप पैनिक क्रिएट कर सको दिल्ली की जनता में, बाकी मुख्यमंत्रियों के साथ मिलकर के आप ये कहना चालू कर दो कि भाई केंद्र सरकार हमें दे नहीं रही है इसलिए हम जो है वो कर नहीं सकते। और मैं आपको बता दूं, इसमें साफ साफ ये जो मैं हमारे पास जो लेटर है वो लेटर दिल्ली सरकार की है, उसका आखिरी जो लाइन है उसमें यह कहा जा रहा है कि दो लाख सड़सठ हजार छह सौ नब्बे doses of Covishield vaccine for 18 to 44 years category expected to arrive today 11th May evening. अब ये पौने तीन लाख डोजेस जो कोवैक्सीन के आ रहे हैं कोविशील्ड के, इसको क्यों नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं आप, क्यों उसको बंद कर रहे हो? तो ये तमाशा जो है ये बंद होना चाहिए। मीडिया ये बात बताएगी नहीं, क्योंकि मीडिया केजरीवाल से पूरी तरीके से पैसे खा करके उसकी दलाली में जुटी हुई है।
जी डॉक्टर साहब, अब खबर अर्बन नक्सल गैंग की। Bhima Koregaon case में Supreme Court ने Gautam Navlakha की जमानत याचिका खारिज कर दी है। दरअसल नवलखा पर एल्गार काउंसिलिंग के सदस्य होने और देश के बड़े नेताओं की हत्या की साजिश के आरोप हैं और एनआईए इस मामले की जांच कर रही है। इससे पहले नवलखा ने बॉम्बे हाईकोर्ट में भी याचिका दाखिल की थी, लेकिन वहां भी याचिका खारिज हो गई। डॉक्टर साहब, अर्बन नक्सलियों के घर तो आज मातम मनेगा।
मातम बनना भी चाहिए। ये Gautam Navlakha साहब बहुत कमाल के आदमी हैं। ये तमाम ये जो लुटियन गैंग है, ये वामपंथियों का जो टोला है, ये सारे लोग इनको बहुत महान क्रांतिकारी बताते हैं और ये पाकिस्तानियों का दलाल है। ये एक ऐसा दलाल है जिसके जरिए ये जो नक्सलाइट या अर्बन नक्सल्स, ये लोग Pakistan से पैसे लेकर के हिंदुस्तान के जंगलों में बैठ करके अपना साम्राज्य चलाते हैं। इनको कोई संविधान से लेना देना नहीं है। ये हार्डकोर वामपंथी है और इनकी जगह तो जेल के अंदर ही है। Bhima Koregaon case में जब ये फंसा फंसे तो उसके बाद से बहुत हाय तौबा मच गया। बहुत सारे लोग हैं इनके साथ जिनके लिए लड़ने के लिए ये लुटियन गैंग उनको समाज सेवी तो पता नहीं क्या क्या बताता है, और दे आर बेसिकली टेररिस्ट. ये अर्बन नक्स, ये नक्सली कोई क्रांतिकारी नहीं होते, ये टेररिस्ट होते हैं।
और ये लोग सीपीआई माओइस्ट, उसके ये लोग समर्थक हैं, उसके कार्ड होल्डर है, उसके कार्डर हैं। और अब जब इनको यलगार परिषद वाले इसमें जब अंदर ये गए तो वहां तो एनआईए इसकी जांच कर रही है। इनके पूरे भाषण आप यूट्यूब पे जाएं, अलीगढ़ में जाकर के ये कहता है, मुसलमानों से Kashmir के अपील करता है कि जो बुरहान वानी ने किया वो तो हर मुसलमान को करना चाहिए। इस तरह की भद्दी बातें वो ओपनली अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के अंदर कहता है, लोग तालियां बजाते हैं। तो इनकी जगह तो वैसे भी नहीं होनी चाहिए। तो एनआईए के स्पेशल कोर्ट ने इन्हें जमानत नहीं दिया, तो ये हाईकोर्ट पहुंच गए, हाईकोर्ट ने भी मना कर दिया। भाई इस, इससे कौन उलझे? जब ये मालूम है, आप किसी आदमी का वीडियो है, सारा कुछ है, उसके लीनिंग्स मालूम है, उसके बाद तो कोई जुडिशरी भी डर जाएगी, भाई इसको, इसको कौन रिलीफ देगा। फिर उसके बाद ये लोग Supreme Court पहुंचे, बड़े बड़े वकील इनके साथ खड़े हैं। ये लोग इस तरह के लोग हैं कि इस गैंग के लोगों को सोनिया गांधी की सरकार पद्मश्री दिया करती थी। इस तरह के गैंग के लोगों को वो नेशनल एडवाइजरी काउंसिल जिसकी चेयरपर्सन हुआ करती थी सोनिया गांधी, उसमें ये लोग शामिल होते थे। आज कानून का सिकंजा इनकी गर्दन पे है। और नौलखा ही क्यों, ये तमाम नक्सली जो हिंदुस्तान को तोड़ना चाहते हैं, क्रांतिकारी के भेष में जो टेररिस्ट बैठे हुए हैं, इन सब की जगह जेल के अंदर है।
जी डॉक्टर साहब, आखिरी खबर Imran Khan की चालाकी पर। Pakistan के आका Imran Khan की नई चाल दुनिया के सामने बेनकाब हो गई। काफी वक्त से Imran Khan भारत से बातचीत करना चाहते थे और बार-बार ऐसा कुछ बोल जाते थे कि भारत खुश हो जाए, लेकिन ना तो भारत ने इन फरेबों पर ध्यान दिया, उल्टे Pakistan में इमरान की थू-थू होने लगी। तो अब वो फिर वही पुराना राग Kashmir अलापने लगे हैं। कहते हैं भारत से बातचीत होगी तो Kashmir के बिना नहीं होगी। डॉक्टर साहब, इस Imran Khan का क्या होगा?
देखिए, ये बात जो आई है कि बिना Kashmir के भारत से कोई बातचीत नहीं होगी, भाई बातचीत करना कौन चाह रहा है? हिंदुस्तान ने कोई प्रपोजल दिया या हिंदुस्तान ने कोई इच्छा जताई कि भाई आपसे हम बात करना चाहते हैं, तो अचानक ये बेमौसम बरसात कहाँ से? ये बेमौसम बरसात इसलिए हुआ क्योंकि Pakistan को पूरी दुनिया में अब एक टेररिस्ट स्टेट के रूप में देखा जा रहा है। वो जहाँ कहीं भी जाता है, चाहे वो सऊदी अरब जाता हो, चाहे वो यूएई जाता हो, चाहे वो अमेरिका के पास जाता हो, जो इनके पुराने अलाइज थे उनके पास ये जाते हैं तो उनको बताया यही जाता है कि आप पहले हिंदुस्तान के साथ आप रिश्ते ठीक करो। तो हिंदुस्तान के साथ रिश्ते कैसे ठीक होंगे?
तो इसको लेकर के दो दिन पहले हमने खबर बताई थी आपको कि किस तरीके से वहाँ का जो विदेश मंत्री है उसने एक इंटरव्यू में इस बात को कबूला कि आर्टिकल 370 का हटाना वो इंडिया का इंटरनल मसला है। अब जैसे ही आपने कहा कि भाई ये इंटरनल मसला है आर्टिकल 370, वैसे ही आपने कंसीड कर दिया कि आप का जो पोजीशन है वो गलत था और भारत का जो पोजीशन Kashmir को लेकर के है वो सही था कि भारत का एक अभिन्न अंग है Kashmir. अब वहां पे बहस शुरू हो गई, विपक्षियों ने घेर लिया कि भाई आप तो बातचीत करना चाहते हो, ये रास्ता ये क्यों? वो क्योंकि भारत के साथ रिश्ते तो तभी सुधरेंगे, पैसा तभी उनको बाहर से मिलेगा, जो उनके पुराने अलाइज से उनकी दोस्ती तभी तो ठीक होगी जब हिंदुस्तान से रिश्ते ठीक होंगे। रिश्ते के लिए बातचीत होनी है और उसके लिए पहल जो है वहाँ से की गई कि भाई आर्टिकल 370 जो है वो इंडिया का इंटरनल मसला है, तो इस पर विपक्षियों ने उन्हें घेर लिया कि भाई आप बातचीत करना चाहते हो, तो वहाँ पे वही पुराना आलाप, भाई हम बातचीत करने के लिए तो तैयार हो सकते हैं लेकिन बिना Kashmir की हम बातचीत नहीं करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि भारत ने साफ-साफ Pakistan को ये कह के बता दिया है कि आपसे भारत बात करने में कोई इच्छा नहीं रही। हम लोग जरा सा भी इच्छुक नहीं है कि Pakistan के साथ हम बैठ के बातचीत करें और ये सारी शर्तें वो आप अपने पॉकेट में रखें। हिंदुस्तान जो है Kashmir को भारत का अभिन्न अंग मानता है और मानता रहेगा। हमारी अब नज़र पीओके के ऊपर है, गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर। तो ये है हकीकत।
जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद इतनी सटीक और बेहतरीन जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।